हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बनाएंगे एक खूबसूरत सा स्लीव डिज़ाइन। इसे बनाना बहुत आसान है, चलिए शुरू करते हैं। ये देखिए, मैंने यहाँ स्लीव्स की कटिंग कर ली है और ये यहाँ से बीच से कटा हुआ है। तो कभी-कभी हमारे पास कपड़ा कम पड़ जाता है, तो इस तरह से हम दो कपड़ों को जोड़ के स्लीव्स की कटिंग करती हैं तो बीच में जोड़ आ जाता है, तो वहाँ पे ये आप डिज़ाइन बना सकते हैं। लेकिन अदरवाइज़ भी आप इसके बीच से कट करके भी ये डिज़ाइन बना सकते हैं। तो ये देखिए, यहाँ पे साढ़े चार इंच की मेरी फ़िटिंग आ जाएगी और यहाँ पे मैंने दो इंच एक्स्ट्रा लिया है जो हम साइड में मार्जिन देते हैं। उसके अलावा मैंने यहाँ पे तीन से साढ़े तीन इंच कपड़ा ज़्यादा लिया है। तो क्योंकि यहाँ पे हम गैदर्स बनाएंगे, थोड़े से प्लीट्स देंगे, इसलिए हमें ये तीन इंच कपड़ा एक्स्ट्रा लेना है। ये देखिए, यहाँ से नीचे की तरफ से कपड़ा स्ट्रेट है। अब ये मैंने एक लेस ले लिया है, इसे हम यहाँ बीच में लगाएंगे। तो इस तरह का लेस लें आप और अपने स्लीव्स के यहाँ साइड में इसे इस तरह रखेंगे। ये देखिए, ये है सीधा साइड स्लीव्स का और लेस का ये सीधा साइड है। दोनों के सीधी साइड को इस तरह से फेस करते हुए रखेंगे और यहाँ स्टिच दे देंगे। तो ध्यान दें, स्लीव्स के कपड़े का सीधा साइड और लेस का भी सीधा साइड एक साथ हमें फेस करते हुए रखना है। ये देखिए, यहाँ पे हमने ये स्टिच दे दी है, हमारा लेस अटैच हो गया है। अब हम इसे इस तरह घुमा देंगे और अब हम ये जो दूसरा पीस है स्लीव्स वाला, उसे हम यहाँ रखेंगे। तो ध्यान दें, ये नीचे की साइड सीधा साइड है स्लीव्स का। ये देखिए, ये ऊपर की तरफ रॉन्ग साइड है और नीचे की तरफ हमें अपने स्लीव्स के कपड़े का सीधा साइड फेस करते हुए रखना है और इस तरह स्टिच दे देनी है। तो ये देखिए, हमने दूसरी तरफ से भी सिलाई दे दी है और अब हम इसे जब खोलेंगे तो ये कुछ इस तरह लगेगा। अब साइड साइड में दोनों तरफ हमने स्टिच दे देनी है। तो ये देखिए, ये जो पीछे का कपड़ा है इसे हम साइड में करते हुए ऊपर की तरफ से स्टिच दे देंगे। प्रेस स्टिच दे देने से नीचे का जो एक्स्ट्रा वाला कपड़ा है वो बाहर की तरफ दिखाई नहीं देगा लेस से, और एक क्लीन लुक भी आता है। हमने एक तरफ सिलाई दे दी है, इसी तरह दूसरी तरफ भी सिलाई दे देंगे। ये दोनों तरफ सिलाई लग चुकी है, हमारा लेस अटैच हो गया है। अब ये नीचे की तरफ हमने कुछ प्लीट्स देनी है, तो जितनी भी हमारी प्लीट्स होंगी वो लेस की तरफ फेस करते हुए होंगी। ये देखिए इस तरह। तो दोनों तरफ आपने पाँच से छः प्लीट्स देने हैं, पर ध्यान दें प्लीट्स आप उतने ही लगाएं कि प्लीट्स देने के बाद आपका जो कपड़े की फिटिंग से एक इंच डेढ़ इंच ज़्यादा आपको मिल जाए फिटिंग देने के लिए। तो ये देखिए, इस तरह से मैंने साइड से प्लीट्स देनी है। चार से पाँच प्लीट्स आपके लग जाएंगे।
ये देखिए, इस तरफ भी हमने सारे प्लीट्स लेस की तरफ फेस करते हुए लगाए हैं, तो इस बात का ज़रूर ध्यान दें। ये हमने स्टिच दे दी है, हमारे प्लीट्स तैयार हैं। अब हमने एक कपड़े का स्ट्रिप लेना है, इसकी लेंथ मैंने साढ़े तीन इंच ली है और इसे हम इस तरह लगाएंगे यहाँ साइड में। तो जो आपके स्लीव्स का रॉन्ग साइड है, यानी कि उल्टा साइड, वहाँ पे हमने अपने इस स्ट्रिप को इस तरह रखना है। देखिए, पट्टी का सीधा साइड और स्लीव्स का उल्टा साइड इस तरह फेस करके हम रखेंगे और यहाँ साइड में आधा इंच का मार्जिन देते हुए स्टिच दे देंगे। ये हमने स्टिच दे दी है। अब इस कपड़े को पलट के हम इस तरह स्लीव्स के राइट साइड ले जाएंगे और कपड़े को आधा इंच का मोड़ते हुए ऊपर की तरफ ले जाएंगे और यहाँ स्टिच दे देंगे। तो इस तरह ये डेढ़ इंच का कफ हमें यहाँ पे मिल जाएगा। ये देखिए, हमने स्टिच दे दी है, हमारा कफ तैयार हो गया है। हम यहाँ पर नीचे की तरफ एक लेस लगा रहे हैं, लेकिन आप चाहें तो इसे यहाँ पे भी एंड करके फिटिंग्स दे सकते हैं, बहुत ही प्यारा लुक आता है। पर यहाँ पे मैं ये लेस भी लगा रही हूँ नीचे की तरफ। इस तरह से मैंने लगाया है लेस। बहुत इजीली लेस लग जाते हैं और बहुत ही प्यारा लुक देता है, इसलिए लेस आप लगा लीजिए, एक अच्छा हैवी लुक देता है स्लीव्स को। ये हमने लेस लगा लिया है, इस तरह लग रहा है हमारा लेस। अब हम इसकी फिटिंग देंगे। तो फिटिंग देने के लिए हमने इसको बीच से इस तरह फोल्ड करना है पहले और साइड में फिटिंग दे देनी है। तो यहाँ मैंने साढ़े चार इंच की ओपनिंग ली है और साइड की फिटिंग की स्टिच दे दी है। ये हमारी फिटिंग की स्टिचेस भी लग गई हैं और इस तरह हमारा स्लीव्स का डिज़ाइन तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं ये इस तरह लग रहा है। अब यहाँ से हम अपनी कुर्ती के साथ इसे जोड़ देंगे और ये है इसका ओवरऑल लुक। कितना easy था इसे बनाना और बहुत ही अच्छा तरीका है कपड़े में जॉइंट अगर आ रहा हो तो उसे ठीक करने का। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो मेरे पेज को लाइक करें। आप मुझे इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। मैं आपसे मिलूंगी अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.